सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे RG support boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोग Google Photos delete करना चाहते हैं कि जो Google Photos के अंदर जो फोटोज़ आपकी हैं वो अगर आप परमानेंटली डिलीट करना चाहते हो हमेशा के लिए, तो आप उनको कैसे डिलीट कर सकते हो वो आज के इस video में बताने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं और ले चलता हूँ अपने फ़ोन के स्क्रीन पर, वहाँ पर आप लोगों को अच्छे तरीके से समझा देता हूँ। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोग जो कि गूगल फ़ोटो से परमानेंट फ़ोटो डिलीट करना चाहते हो तो आप कैसे कर सकते हो। तो यहाँ पर जैसे कि आपको मैं दिखा देता हूँ, जो गूगल फ़ोटो एप्लीकेशन है इसको मैंने ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद यहाँ से अगर हम कोई फ़ोटो डिलीट करते हैं तो वो परमानेंट डिलीट नहीं होता है। वो आपको यहाँ पर लाइब्रेरी में आप आओगे और यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर ट्रस्ट के अंदर इसके अंदर हमें वो देखने के लिए मिल जाते हैं जो हम डिलीट करते हैं। और अभी आप यहाँ पर एक चीज़ ध्यान से ऊपर देख सकते हो, यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हो, आप देखोगे जैसे लिखा हुआ है item will be permanent deleted after sixty days in trust, यानी कि अगर आप ट्रस्ट के अंदर इसको मूव कर देते हो उसके बाद 60 डेज यानी कि 60 दिन में ये ऑटोमेटिक परमानेंटली डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो अभी हमें इसको 60 दिन से पहले ही करना है, तब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको उसको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। जैसे ये वाला फ़ोटो है, हमने इसको सिलेक्ट किया, ओपन कर लिया इसको। आप इसको आप देख सकते हो यहाँ पर बच रहे हैं कि उनसठ डे, ठीक है, मतलब एक दिन इसका कम हो गया है। अभी अगर आपको इसको डिलीट करना है तो यहाँ पर आपको डिलीट का ऑप्शन मिलता है और एक री स्टोर का ऑप्शन मिलता है, यानी 60 दिन तक आप इसको वापस ले सकते हो अपने गैलरी के अंदर। अगर 60 दिन से ऊपर हो जाता है तब आप इसको रिकवर नहीं कर पाओगे। तो अभी हम इसको डिलीट करना चाहते हैं परमानेंट, तो यहाँ पर आपको डिलीट का एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आप इसके ऊपर क्लिक करोगे और यहाँ पर लिख के आएगा डिलीट परमानेंटली, तो आपको करना है यस डिलीट परमानेंटली और यहाँ पर परमानेंटली डिलीटेड। अभी हमारा एक फ़ोटो परमानेंट डिलीट हो चुका है, सिर्फ एक यहाँ पर बचा है। तो सेम प्रोसेस इसका भी यही रहेगा, फिर हम डिलीट के ऊपर क्लिक करेंगे, फिर डिलीट परमानेंटली के ऊपर, और ये डिलीट हो गया, अभी कोई भी यहाँ पर नहीं है। तो इस तरीके से आप गूगल फ़ोटो से कोई भी फ़ोटो परमानेंट डिलीट कर सकते हो बहुत ही आसान तरीके से। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में इतना ही। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सर इस वीडियो को लाइक करके हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सके।